Hello friends, Meenoo weekend kitchen में आप सभी का स्वागत है। इस लॉकडाउन के समय में हम घर पर ही बिना किसी व्हिप्ड क्रीम, कोको पाउडर और मक्खन के ही बहुत ही आसानी से ये मार्केट जैसा केक बनाकर तैयार करेंगे। जी हाँ, आइए अब बनाते हैं ये केक। इस केक को बनाने के लिए हमने एक कप milk लिया है और इसमें एक टीस्पून नींबू का रस और हाफ कप चीनी। इसके साथ ही हमने one fourth cup refined oil लिया है। इन सभी को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। और फ्लेवर के लिए हमने यहाँ पर कोको पाउडर की जगह कॉफ़ी का यूज किया है। कॉफ़ी हमने लगभग आधा टेबल स्पून यूज की है। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है जब तक चीनी घुल ना जाए। उसके बाद हम इसमें एक cup Maida, half teaspoon baking soda और वन टीस्पून Baking Powder, इन तीनों को अच्छे से मिलाते हुए छान लेंगे। और इन सभी को मिलाते हुए एक स्मूथ बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। स्मूथ बैटर बनकर तैयार हो गया है। यहाँ पर हमने केक बनाने के लिए, केक मोल्ड के लिए एक इस तरीके से एक बर्तन को ऑयल से ग्रीस करके बटर पेपर लगा लिया है। अगर आपके पास केक टिन हो तो उसे ग्रीस करके बटर पेपर लगा लें और इसमें तैयार किए हुए बैटर को डाल देंगे। बैटर को बर्तन में डाल देने के बाद इसे अच्छे से टैप कर देंगे और हमने इसमें बैटर को आधा ही भरा है। टैप कर देने से इसमें जो एक्स्ट्रा एयर होगी वो निकल जाएगी। हम यहाँ पर ओवन की जगह कुकर में केक को बना रहे हैं, इसलिए हमने इसमें एक बड़ा कप नमक का डाल करके इसमें स्टैंड को रख के पाँच मिनट के लिए इसे पहले ही प्री हीट कर लिया था। अब जो बैटर तैयार किया है उसे इसके अंदर रख करके अब इसे हम पका लेंगे। पहले हम इसे पकाने से पहले हम इसकी ले इसके ढक्कन से सीटी को निकाल देंगे और इसे हम शुरू में हाई फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। उसके बाद हम इसे स्लो फ्लेम पर लगभग बीस मिनट तक पकाएंगे। अब तीस मिनट के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। आप चाहें तो बीच में भी इसे चेक कर सकते हैं।
टूथपिक डाल के हमने इसे चेक किया, टूथपिक पूरी क्लीन निकली है, इसका मतलब केक अंदर से अच्छी तरीके से पक चुका है। अब हम इसे, इस केक को इसी कुकर के अंदर ठंडा होने देंगे। जब तक केक ठंडा हो रहा है तब तक हम केक के लिए व्हिप्ड क्रीम बना लेंगे। व्हिप्ड क्रीम बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो कप दूध और वन थ्री कप Sugar और साथ में ढाई टेबल स्पून Maida लिया है। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि एक भी लम्स ना रहे। और कलर के लिए हम यहाँ पर येलो फूड कलर यूज कर रहे हैं, वन पिंच। अगर आपके पास फूड कलर ना हो तो आप इसकी जगह पर इतनी ही क्वांटिटी में हल्दी पाउडर यूज कर सकते हैं। अब हमें इसे गाढ़ा होने तक पकाना है अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए, ताकि ये नीचे लगे ना। गाढ़ा होना शुरू हो गया है, इसे हमें अभी लगभग एक से डेढ़ मिनट और पकाना है। ये देखिए गाढ़ा हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के लिए इसे हम फ्रिज में भी रख सकते हैं। इसे ठंडा हो जाने के बाद हम इसे अच्छे से लगभग दो मिनट तक और बीट कर लेंगे ताकि ये स्मूथ हो जाएगा। व्हिप्ड क्रीम बनकर तैयार हो गई है। अब हम केक को डिमोल्ड करेंगे। केक अच्छी तरीके से पक गया, इसे किनारे से इस तरह छुटाते हुए इसे इस तरीके से इसमें डिमोल्ड कर लेंगे। ये देखिए केक बहुत ही स्पंजी बना है। इसमें थोड़े से क्रैक्स आ गए हैं, इन क्रैक्स को हम कट कर लेंगे इस तरह दबाते हुए। आप चाहें तो बिना क्रैक को कट किए भी केक को ऐसे ही यूज कर सकते हैं। अच्छी तरीके से आराम से इसको निकाल लेंगे। अब हम इसे बराबर भागों में बांट करके केक को दो भागों में कट कर लेंगे। तो दबाते हुए इसे बराबर से काट लेंगे। ये देखिए दो भागों में केक हमने काट लिया है, दोनों ही लेयर्स बराबर हैं। काटी गई लेयर्स को हम Sugar सिरप से अच्छे से सोक कर देंगे। Sugar सिरप बनाने के लिए हमने चीनी और पानी का यूज किया है। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद इसे चारों तरफ से अच्छे से इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। हमें दोनों लेयर्स के ऊपर ही Sugar सिरप को अच्छे से लगाना है।
ऊपर वाली लेयर को हम अच्छे से Sugar सिरप लगा लेंगे। अब Sugar सिरप लगा लेने के बाद हम दोनों लेयर्स पे अब व्हिप्ड क्रीम लगाएंगे। पहले हम नीचे वाली लेयर पे व्हिप्ड क्रीम लगाएंगे और इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। अब इसके ऊपर हम दूसरी लेयर रख देंगे। अब इसके ऊपर भी हम व्हिप्ड क्रीम डालते हुए इसमें अच्छे से चारों तरफ से इसे अच्छे से इसको कोट कर देंगे। व्हिप्ड क्रीम हमें दो बार लगानी होगी। एक बार लगा लेने के बाद हम इसे फ्रिज में थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए रख देंगे, ताकि दूसरी बार में ये क्रीम अच्छी तरीके से इस पर सेट हो जाए। पहली बार में ज़्यादा क्रीम नहीं लगाएंगे। ये देखिए, इसे हम सेट होने के लिए थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देंगे। फ्रिज में रख देने के बाद हमने इसके ऊपर दोबारा से व्हिप्ड क्रीम की कोटिंग कर दी है। अब इसे हम फिर से फ्रिज में रख देंगे। केक में व्हिप्ड क्रीम लग चुकी है। अब हम इसका डेकोरेशन कर देंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर कुछ चोको चिप्स और सिल्वर बॉल्स और चेरी का यूज किया है। आप चाहें तो इसमें कैडबरी जेम्स का यूज भी कर सकते हैं या फिर चॉकलेट को ग्रेट करके भी लगा सकते हैं। आपके पास जो भी आइटम अवेलेबल हो आप उन्हीं से इसकी डेकोरेशन कर सकते हैं। कुछ सिल्वर बॉल्स को हम इसमें साइड से भी लगा देंगे इस तरीके से। ये देखिए, चारों तरफ से घुमाते हुए। ये देखिए, घर पर ही बहुत ही इजी तरीके से हमने केक को बनाकर तैयार कर लिया है। इसे कट करके देखेंगे। ये देखिए, बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी केक बनकर तैयार हुआ है। मेरे चैनल MeenooWeekendKitchen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर बेल आइकन प्रेस नहीं की है तो उसे प्रेस कर दें और मेरा वीडियो अगर पसंद आया हो तो उसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट करना ना भूलें। Thank you.